कलेक्टर ग्वालियर श्रीमती रुचिका सिंह चौहान के मार्गदर्शन में जिला स्तरीय नियमित टीकाकरण सुदृढ़ीकरण कार्यशाला डब्ल्यू डॉट एच ओ के सहयोग से गुरुवार को संपन्न हुई। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर आर के राजौरिया ने बताया कि कार्यशाला व्यवस्थित रूप से आयोजित की गई, जिसमें शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र के अधिकारी कर्मचारी उपस्थित रहे। उन्होंने बताया कि कार्यशाला में उपस्थित प्रतिभागियों के टीकाकरण से संबंधित प्री एवं पोस्ट टेस्ट लिया गया। उन्होंने कहा कि आज की कार्यशाला से निश्चित तौर पर जिले के बच्चों एवं गर्भवती महिलाओं को लाभ होगा और उनका टीकाकरण शत प्रतिशत होगा। आज जो प्रतिभागी आज कार्यशाला में आए हैं और प्रशिक्षण प्राप्त किया है, वह अपने अपने क्षेत्रों में जाकर स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को जानकारी व प्रशिक्षण देंगे। जिला टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर आर के गुप्ता ने टीकाकरण की जानकारी दी, साथ ही डब्ल्यूएचओ के S M O doctor dot M S Rajawat ने जन्म से पाँच वर्ष तक के बच्चों को कौन से और कब टीका लगाया जाता है बताया, साथ ही कौन सा टीका किस बीमारी से बचाता है विस्तार से बताया। साथ ही टीकाकरण हेतु बच्चों की ड्यू लिस्ट टीकाकरण के लिए एक माह पूर्व बन जाए यह क्यों जरूरी है, अगर अगर बीच में कोई बच्चा बाहर कहीं से आता है तो आशा उसका नाम भी ड्यू लिस्ट में जोड़ ले ताकि टीकाकरण के दिन कोई भी बच्चा बिना टीकाकरण के न छूटे। साथ ही डॉक्टर एम एस राजावत ने प्रतिभागियों से टीकाकरण से संबंधित एक्सरसाइज भी कराई व प्रतिभागियों के सवालों एवं शंकाओं का समाधान किया।
का आयोजन आज ग्वालियर में किया गया, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था?
इसका मुख्य उद्देश्य है कि हमारे यहाँ जो टीकाकरण में गैप्स हैं या कमियाँ हैं या इनका और सुधार करने की आवश्यकता है, वो सुधार करने के लिए आज हम इनको मास्टर ट्रेनर्स को ट्रेनिंग दे रहे हैं और फिर ये लोग हमारे क्षेत्र में जा कर के और सभी हमारे जो ग्रामीण या जो क्षेत्रीय स्तर के कार्यकर्ता हैं इनको ट्रेनिंग देंगे, जिससे कि हमारे जनता के बीच अच्छा टीकाकरण हो सके, उनके बच्चों का ये सुविधा देने के लिए एक आज का हमारी वर्कशॉप रखी गई है।
सर, भारत एक कृषि प्रधान देश है, देश की सत्तर प्रतिशत जनता गाँव में निवास करती है, तो इससे जो ग्रामीण जनता है उसको कितना लाभ मिलेगा?
इससे बहुत लाभ मिलने वाला है। सभी हमारे जो वैक्सीनेशन या टीकाकरण होता है, वही उसी टीकाकरण की वजह से आज अपन कोरोना से बचे और हमारी बीमारियों से बच रहे हैं और हमारे बच्चे भी सुरक्षित हैं, हमारा पोलियो का विकलांगता नहीं हो रही है। हमारे स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जो टीकाकरण का कार्य चलाया जा रहा है, इससे स्वास्थ्य की स्वास्थ्य में बहुत सुधार हो रहा है। जनता इसका बहुत लाभ उठाएगी और जनता स्वस्थ रहेगी।